हेलो फ्रेंड्स, स्वाद का खजाना में आपका स्वागत करते हैं। जब हम मलाई से घी निकालते हैं, बिना मक्खन निकाले डायरेक्ट मलाई से, तो काफ़ी मावा निकल आता है। अब इसको वेस्ट नहीं करेंगे, इसकी कोई रेसिपी बनाएंगे। ज़्यादातर लोग इसकी बर्फ़ी, लड्डू या मीठे में कोई रेसिपी बना लेते हैं। आज की रेसिपी इतनी स्पेशल होने वाली है, आसान सी रेसिपी है, मिनटों में बनकर तैयार होगी। ये मावा निकल आया है, बस इसी से रेसिपी बनाएंगे। तो वीडियो में मेरे साथ बने रहिएगा, गारंटी है बहुत पसंद आएगी। कुकर को गैस पे गर्म होने के लिए रख दिया है। जैसे ही कुकर गर्म हो जाए, इसमें डालेंगे दो चम्मच करीब तेल। तेल को गर्म होने देंगे। अब इसमें डाल देंगे एक बड़े साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ। प्याज को हल्का गुलाबी होने देंगे। दो तेज़ पत्ता डाल देंगे। प्याज गुलाबी हो गया है। अब इसमें डालेंगे लहसुन प्याज का पेस्ट। इसकी जगह पे लहसुन अदरक का भी पेस्ट डाल सकते हैं। मेरे पास लहसुन प्याज का था तो मैंने लहसुन प्याज का डाला है। काफ़ी इजी रेसिपी है। अब इसमें डाल देंगे टमाटर, एक बड़े साइज़ का बारीक कटा हुआ। टमाटर को डालते ही तुरंत नमक डालेंगे। टमाटर को गलने में हेल्प मिल जाती है, जल्दी गल जाता है। स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। अब इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए ढक देंगे। देख लेते हैं टमाटर गल गए हैं। पलटे से ही मैश कर देंगे। ये टमाटर गल चुका है। अब इसमें डाल देंगे बेसिक मसाले, हल्दी, मिर्चा, धनिया, गरम मसाला स्वाद अनुसार। मसालों को भी भून लेंगे तेल छोड़ने तक, बहुत जल्दी भून जाता है। मसालों ने तेल छोड़ दिया है। अब इसमें डाल देंगे बॉयल की हुई मटर। जब ताज़े मटर की सीज़न हो तो डायरेक्ट डाल सकते हैं। आलू डाल देंगे थोड़े से, आलू बिल्कुल ऑप्शनल है। अब इसमें डाल देंगे घी से निकला हुआ मावा। इसको हाथ से तोड़ते जाएंगे। घी की वजह से थोड़ा जम जाता है। मावे को डाल दिया है। मिक्स करते हुए एक मिनट के लिए भून लेंगे मीडियम फ्लेम पे।
ये भून गया है। अब अच्छे कलर के लिए इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च, दो चम्मच करीब, कस्तूरी मेथी। दोनों चीज़ें बिल्कुल ऑप्शनल हैं, बिना कलर के भी काफ़ी टेस्टी सब्ज़ी बनती है। मिक्स कर देंगे। अब इसमें डालेंगे पानी, दो कटोरी। मिक्स कर देंगे, ढक्कन लगा देंगे, दो सीटी आने देंगे। ये दो सीटी आ गई है। हम गैस को बंद कर देंगे। कुकर खुल गया है, ठंडा हो गया। अब देखते हैं, देखिए कितनी बढ़िया सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। कम समय में काफ़ी टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। आइए सर्व करते हैं। एक बार इस रेसिपी को ट्राई करेंगे, गारंटी है कि आगे जब भी घी निकालेंगे इसी रेसिपी को बनाएंगे और दो की जगह चार रोटी खाएंगे। काफ़ी टेस्टी लगती है, ट्राई करिएगा। अपने अनुभव को कमेंट के द्वारा मेरे साथ शेयर करिएगा। आप लोगों के कमेंट से काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। ऊपर से हरी धनिया डालकर सर्व करेंगे। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, फैमिली फ्रेंड में शेयर करिएगा। ऐसे इजी और टाइम सेविंग रेसिपी देखने के लिए चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं जिससे मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। मिलते हैं ऐसे ही इजी और टाइम सेविंग रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।